So hey friends, welcome back to my YouTube channel. So आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Lucknow University के कोर्सेज जैसे कि B.tech, B.Pharma और MCA, इनकी एडमिशन प्रोसीजर क्या है 2023-24 सेशन की। आप एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट क्या है और इन तीनों कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपकी पर सेमेस्टर फीस कितनी पड़ती है और आपको एडमिशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग गाइडलाइंस देख लेते हैं। यहाँ Lucknow University ने इन तीनों ही कोर्सेज से रिलेटेड एक गाइडलाइन, एडमिशन गाइडलाइन जारी की है। चलिए हम लोग वो देख लेते हैं। सो यहाँ जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, B.tech, B.Pharma और MCA की जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो 1 तारीख से स्टार्ट हो गई है और लास्ट डेट आपकी 7 सितंबर है, यानी 7 तारीख जो आने वाली है वो आपकी लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलिंग की। यहाँ पे आप प्रोग्राम्स भी देख सकते हैं और ब्रांचेस कौन-कौन सी है और नंबर ऑफ सीट्स कितनी है यूनिवर्सिटी में आप वो भी देख सकते हैं। जैसे B.tech सिविल इंजीनियरिंग की 60 सीट्स हैं, B.tech computer science and engineering की 120 सीट्स हैं, B.Pharma की 100 सीट्स हैं, MCA की 30 सीट्स हैं। सो ऐसे ही आप सीट्स देख सकते हैं टोटल। आप देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है B.tech, B.Pharma और MCA के लिए। तो सबसे पहले यहाँ B.tech programme का देख लेते हैं। तो कैंडिडेट्स को 10+2 यानी 12th pass out होना चाहिए, जिसमें कि आपको एटलीस्ट 45% तो होने ही चाहिए 12th में और 40% एससी या एसटी के लिए, चाहे वो यूपी बोर्ड से हो चाहे वो सीबीएसई बोर्ड से हो। आप देख लेते हैं B.Pharma programme के लिए। तो B.Pharma के लिए भी आपको 12th पास होना कंपलसरी है विद द सब्जेक्ट्स. सब्जेक्ट जैसे कि physics, chemistry, mathematics, biology, biotechnology, computer science, okay, किसी भी बोर्ड से, चाहे वो यूपी बोर्ड हो चाहे सीबीएसई बोर्ड हो। आप देख लेते हैं MCA प्रोग्राम के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सो, इसके लिए अगर आपने बीसीए या बीएससी किया है किसी भी subjects, computer science, IT, mathematics with 55% marks, so आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एससी एसटी के लिए छूट दी गई है, 50% आपके लिए एटलीस्ट मार्क्स है, कम से कम 50% मार्क्स होने चाहिए आपके। सो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मोड ऑफ एडमिशन, यानी एडमिशन के लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। सो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आगे मैं वीडियो में बताऊंगी कि आप कैसे कर सकते हैं। सो अगर आप लोग Lucknow University में इन तीनों कोर्सेज में से किसी एक में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग को B.tech के लिए जैसे कि JEE mains 2023 क्वालिफाई करना कंपलसरी है, B.Pharma के लिए CUET UG exam और MCA के लिए CUET PG exam. सो अगर आपको इनमें एडमिशन लेना है Lucknow University में तो ये एग्जाम आपको क्वालिफाई करना मस्ट है, कंपलसरी है, इसके बिना आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और इन्हीं एग्जाम के बेसिस पे, कट ऑफ के बेसिस पे ही आपका एडमिशन LU पे होता है। तो आप देख लेते हैं एडमिशन के लिए आप लोग को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे होते हैं, कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन मांगी होती है। जनरल इन्फॉर्मेशन मांगी होती है जैसे कि name, father's name, gender, date of birth, category, Aadhaar number etcetera. Secondly, जो भी candidates OBC, SC, ST, EWS, PWD, F F, D P, इन सबको अप्लाई कर रहे हैं तो उनके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए इसका, जो कि इशू होना चाहिए 1 सितंबर 2020 या उसके बाद का, उसके पहले का नहीं। Then आपको अपना हाई स्कूल और इंटरमीडिएट यानी टेंथ एंड ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होती है और परसेंटेज भी उसमें अपलोड करना होता है। फिर आपको अपना JEE mains, C U E T P G, C U T U G, इनमें जो भी आपको रैंक मिली है और परसेंटाइल है वो भी आपको इसमें अपलोड करना होता है, फिलअप करना होता है। और आपको अपनी चॉइस फिलिंग भी करनी होती है कि आपको कौन सी ब्रांच में लेना है एडमिशन। फिर जब आप अपना रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो रजिस्ट्रेशन के बाद आपके रैंक के हिसाब से मेरिट लिस्ट बनती है, एक कट ऑफ निकाली जाती है। उस कट ऑफ में अगर आप आते हैं तो आपको इनवाइट किया जाता है ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए। कट ऑफ यहाँ पे लिखा हुआ है डेट कि 12 सितंबर तक आपकी कट ऑफ भी आ जाएगी। और यहाँ पे ये भी लिखा है एडवांस में ही कि अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए जाना है faculty of engineering second campus जो कि जानकीपुरम में है Lucknow University का, वहाँ पे जाना है आपको। सितंबर 13 से सितंबर 17 तक जा सकते हैं आप। फिर यहाँ पे रिजर्वेशन पॉलिसी लिखी है कि रिजर्वेशन यूपी गवर्नमेंट आपको किस हिसाब से देती है। सो वर्टिकल रिजर्वेशन दिया है एंड हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दिया है। सो आप ये सब स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर आपको सीट अलॉटमेंट किस तरह से की जाएगी उसका क्राइटेरिया लिखा है, तो सीट अलॉटमेंट आपको आपके रिजर्वेशन पॉलिसी के हिसाब से मिलेगी। सेकेंडली आपको अपनी चॉइस फिलिंग के हिसाब से मिलेगी और अगर आपका कोई कोटा वोटा लगता है तो उसके हिसाब से आपको सीट अलॉट होगी। अब देख लेते हैं कि पर सेमेस्टर आप लोग की फीस कितनी लगेगी डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में, B.tech की डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे B.tech सिविल इंजीनियरिंग की सिक्सटी थाउजेंड एटी रुपीज़ है पर semester fees, B.Tech computer science and engineering की भी सिक्सटी थाउजेंड एटी रुपीज़ है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं बी फार्मा का है सिक्सटी थाउजेंड एटी रुपीज़ और एम सी ए का है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड एटी रुपीज़। और आपको इनरोलमेंट के लिए यानी रजिस्ट्रेशन के लिए थाउजेंड रुपीज़ पेमेंट करना होगा और कॉशन मनी आपको सबमिट करना होगा फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो कि रिफंडेबल है। आपकी फर्स्ट सेमेस्टर की फीस के अलावा भी ये सिक्स थाउजेंड आपको सबमिट करने पड़ेंगे। अब देख लेते हैं कट ऑफ भी आप मीट कर रहे हैं, आपका नेम आ गया है कट ऑफ में और आपको काउंसलिंग के लिए जाना है तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, सो वो यहाँ पे नोट डाउन है। सो आपको ले जाना है हाई स्कूल की मार्कशीट ले जानी है, इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्थ की भी मार्कशीट ले जानी है आपको, B C A, B S C, graduation में जो भी आपने किया है उसकी भी मार्कशीट आपको ले जानी है और आपने जो भी एंट्रेंस एग्जाम दिया है JEE mains, C U E T U G, C U E T P G, उसका आपको रिजल्ट ले जाना है अपना। और अगर आपने किसी भी तरह की रिजर्वेशन को क्लेम किया है तो वो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। और मान लीजिए आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है रजिस्ट्रेशन में, सो आप ये दो नंबर दिए गए हैं तो इनमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कॉल करके। वैसे तो वीडियो बहुत लंबी हो रही है यहाँ पे, सो मैं आपको शॉर्ट में बता दे रही हूँ कि आपको रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का ऑप्शन कहाँ से मिलेगा। सो इस तरह से आप Lucknow University की वेबसाइट खोलेंगे, यहाँ पे येलो कलर के बॉक्स में आपके सामने लिखा होगा registration for B tech, B pharma and M C A. तो उसे आप क्लिक करेंगे सो इस तरह से आपके सामने स्क्रीन खुल जाएगा। यहाँ पे आपकी इन्फॉर्मेशंस मांगी होंगी जैसे कि आपका name, date of birth, gender, first name, middle name, ये सब आपको फिल करना है। Mother's name, father's name, personal details आपको फिल करनी है, एड्रेस वगैरह सब आपको फिल करना है अच्छे से।
correctly. Then यहाँ पे आपको एग्री करना है, I hereby declare that above filled information are correct. Then आपको कैप्चा फिल करना है, कैप्चा एंटर करना है, then save and next. Next फिर आप जाएंगे फ़ी पेमेंट करेंगे अपनी। फ़ी पेमेंट करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो जाएगा। देन आप कंफर्मेशन लेटर और रिसिप्ट की फोटोकॉपी अपने पास रख लीजिएगा। सो, आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से फिल कर देंगे। फिर उसके बाद आपको आपके कट ऑफ का इंतज़ार होगा जो कि बारह तारीख तक आ जाएगा, Lucknow University ने बोला है। उसके बाद आपको काउंसलिंग के लिए जाना होगा डॉक्यूमेंट्स लेके, जो मैंने पहले ही वीडियो में बता दिए हैं। सो आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.